किसान से बात करो, सवाल पूछते हैं, राहुल जी हमें बात समझ नहीं आती, हिंदुस्तान के 3-4 अरव पती, लाखों करोड रुपे करजा लेते हैं, और फिर, हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का करजा माफ हो जाता है, हमने क्या गलती की, हम 50,000 रुपे का करजा लेते हैं, एक लाख रुपे का करजा लेते हैं, हमारा करजा कभी माफ क्यों नहीं होता है, उन्हें जब वो करजा वापस नहीं देते, तो उसे वो सरकार नौन परफॉर्मिंग एसेट कहती है, उनके खिलाब कोई कारवाई नहीं होती, मगर जब किसान 50,000 रुपे का रुजा लेता है, वापस नहीं देता है, उसे नौन परफॉर्मिंग एसेट नहीं कहला जाता है, उसे डिफॉल्टर कहला जाता है, ये सवाल किसान पूछ रहे हैं, प्रधान मंत्री बीमा योजना में पैसा डालते हैं, तुफान आता है, बारिश होती है, खेत बरबाद हो जाता है, एक रुपिया नहीं मिलता, फोन लगाते रहते हैं, नमबर से कोई जवाब नहीं देता, मेल भेचते रहते हैं, इंटरनेट पे मेल भेचते रहते हैं, कोई जवाब नहीं मिलता, यह सब सुनकर काफी दुख होता है, यहाँ पे मौर्भी की ट्राइजिटी हुई, उस समय पत्रकारों ने पूछा मुझसे, इसके बारे में आप क्या सोचते हो, और मैंने बोला, देखिए, 150 लोग, लोगों की मृत्य हुई है, यह राजनेतिक बुद्धा नहीं है, इस पे मैं बोलूँगा नहीं, मगर सवाल उठता है, आज उठता है, जिन्नों ने ये काम किया, उनके खिलाफ कोई भी कारवाएं नहीं, कोई F.I.R. नहीं, बीजेपी के साथ उनका अच्छा रिस्ता है, तो उनका कुछ नहीं होगा क्या, चोकीदारों को पकड़ लिया, अंदर कर दिया, मगर जो सच्चे लोगों हैं, जो जिम्मेदार हैं, उनके खिलाफ कुछ नहीं, और ये गुजरात जो आपका प्रदेश है, स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री का ये सेंटर है, ये आपकी रीड की हड़ी है, ये जो छोटी कंपनीज हैं, मिडल साइज कंपनीज हैं, और आपके लोग सिरफ गुजरात में नहीं चलाते हैं, पूरे हिंदुस्तान में आप लोग इनको चलाते हैं, ये ही तो देश को रोजगार देती हैं, ये जो अरब पती हैं, दो तीन, ये रोजगार नहीं देते हैं, जो छोटे बिजनसेज हैं, मिडल साइज बिजनसेज हैं, वो रोजगार देते थे, क्या हुआ? सरकार ने नोट बंदी की, आपसे कहा था, काला धन मिटा देंगे, काला धन नहीं मिटा, मगर सारे के सारे स्मॉल और मीडियम बिजनसेज बंद हो गए, फिर गलत जी एस्टी लागू की, पाँच अलग-अलग टैक्स, हर महीने फॉर्म भरो, जो बचे थे, वो भी खतम हो गए, रास्ता साफ करना था, अरब पतियों के लिए रास्ता साफ करना था, कॉरोना के समय भी वो ही किया, मुझे याद है, हिंदुस्तान के मजदूर, किसी ने किसी पत्रकार में मुझे पूछा, कि आप, दो हजार किलोमेटर चले हो, मैंने उससे कहा देखिए, ये कोई बड़ी बात नहीं है, हिंदुस्तान का हर मजदूर, ये दो हजार किलोमेटर चला था, भूका चला था, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, मगर जब उस मजदूर को सरकार के जरूरत थे, हिंदुस्तान के सरकार ने, गुजरात के सरकार ने, उनकी मदद नहीं की, और जब वो मजदूर, सड़क पे गिर रहे थे, मर रहे थे, उसी समय, पीजेपी की सरकार ने, हिंदुस्तान के सबसे अमीर, अरबपतियों, कल लाखों करोड रुपे करजा माफ किया, जो स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते थे, वो चिला रहे थे, हम बरबात हो गए, नोट बंदी हुई, गलत GST लागो हुई, उसके बाद, कोविड आया, मदद नहीं की, सपोर्ट नहीं दी, यह पॉलिसिया नहीं है, यह नोट बंदी, यह जी एस्टी, कोविड में जो नहीं नहीं किया, यह पॉलिसी नहीं है, यह किसानों के खिलाफ, मजदूरों के खिलाफ, छोटे वियापारियों के खिलाफ, स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वालों के खिलाफ, यह हतियान है, इनको खतम करने के हत्यार है और जो हिंदुस्तान के दो तीन बड़े अरब पती हैं जिनको आप जानते हो उनके लिए रास्ता साफ करने के हत्यार है वो कोई भी बिजनस चलाना चाहें चला सकते हैं जो भी करना चाहते हैं टेलेकॉम बिजनस करना है तो टेलेकॉम में घुझ जाएंगे, एरपोर्ट में घुझ जाएंगे, पॉर्ट में घुझ जाएंगे, इंफ्रस्ट्रक्चर, खेती, जो भी ये करना चाहते हैं, ग्रोसरी स्टोर्स, जो भी करना चाहते हैं, कर सकते हैं, जो भी सपना देखना का युवा कि सपना देखना चाहता है एंजिनियर बनना चाहता है तो पहले आप प्राइवेट इंस्टिटूशन ने जाई है लाखोन उपए दीजिए कि महंगाई सही है